इसको श्री लंका 스यल बोलते हैं ये श्री लंका के महलाएं काफ़ी पहनती है और उनकी स्टायल थोड़ी अपने से काफ़ी डिफरेंट है इसको ओसार्य जाता है डिकरत लिए क्रिक की सबाएं पहना है जो आप्तरअ करेंगे ठैंक्यु है इसकी GUYS पहल में कहता है style बोलते हैं यह श्री-लंका के महलाएं काफी पहनती है और उनकी style थोड़ी अपने से काफी different है इसको ओसार या सारी भी बोलते हैं वो style कैसे पहना जाता है traditional style आपको मैं दिखाऊंगी जो आप try ज़रू करेंगे thank you देखे किस तरह से पहना है उनका क्या होता है यह जो अपना साडी का पल्लू है वो यह नीचे लेते हैं और यह जो back side है अपना साडी का back side जो है जहां से अपने start करते हैं वो पल्लू के हिसाफ से लेते हैं तो यह मैंने प्लीट करके रखी है और मैं लेफ शोल्डर पे अभी उनको पीछे रखाऊ लगवा हूंगी और उसके उपर आप शोल्डर प्लीट डालेंगे पल्लू लेफ शोल्डर पे पीछे से style चालू करने का है साडी का जो अपन बैक साइड है और उसको आप पीन लगाएंगे यह इदर शोल्डर प्लीट डाल दिया है उसके बाद आपको आपको इसको थ्रेड दोरी बानने का है इसके साथ यह उनका टिपिकल style है श्रे लंका के और फिर हम इसको नौट बानेंगे दोरी बानना जरूरी है तो ही यह style बैठती है अच्छे से यह मैंने दोरी बान दिया है अभी यह जो portion है वो ऐसे निकालेंगे देखिए पल्लो में निकालूंगी और उसका पहले माप ले लूंगी क्योंकि तो ही बैटर रहेगा देखिए यह यहां से अप्रोक्सिमेट अप्रोक्सिमेट यहां आना चाहिए तो यह मैंने यहां से यहां से यहां तक छोड़ देती हूँ मैं ठीक है उसके बाद इसके बाद आपको जस्ट चालू करना है स्टाइल को देखिए यह मैंने बिगिनिंग किया है देखिए यह लोग रिवर्स पैनते हैं जैसे अपन ऐसे डालते हैं यह लोग उल्टा डालते हैं और बाहर रखते हैं बार को जो अभी आप देखेंगे देखिए यह इस तरह का बाहर लेते हैं और इसके बाद टरन करेंगे अपन देखिए देखिए थोड़ा थोड़ा बाहर रखेंगे और उसको continue करेंगे देखिए और continue करना है, पूरा राउंड लेना है और continue करेंगे सेट करेंगे उसके बाद आपको जो आपनने नाप लिया था यहां से आप इसको यहां से प्लीट ले सकते हो देखिए बहुत ही सुन्दर लगती है और यह नीचे टरस्ट ग्राउंड तक नहीं आती है लेक के उपर आती है, इस एकदम नीचे नहीं आती है थोड़ा उपर आती है इस ट्राइल यह मैंने प्लीट लिया है देखिए और मैं इसको अंदर से लेती हूं और गुमा रही हूं उसको पीछे से उपर ले रही हूं और यह इसको मैं ऐसे टन कर रहे हूं और फिर स्प्रेड कर रहे हूं अच्छे से स्प्रेड करना चुए तो वो गैदर अच्छा लगता है इसको यह थोड़ा स्लांटिंग आएगा और फिर यहां से आपको टक करना है देखिए इसको थोड़ा बराबर नहीं आया थोड़ा और लंबा भी रख सकते हो थोड़ा अच्छे से सेट करेंगे देखिए अच्छे से से सेट हो गया बाद में आपको इसको राउंड लेना है देखिए जो अपने छोड़ा था पूरा और यह पूरा पल्लू फ्रेंट में आता है यही उनकी खासियत है यही उनकी खासियत है जो उपर पल्लू आता है उनका टक करेंगे बहुत सुन्दर लगता है पल्लू को फ्रेंट में लाने को और दिखाने के लिए अच्छा लगता है निचे थोड़ा सा उसको फिटिंग करेंगे इसको भी थोड़ा सा टक करेंगे इस ट्रेट यह टिपिकल श्री लंका स्टाइल है इसको आपको बॉर्डर को थोड़ा सा बहार निकालना है तो आप निकाल सकते हो हो अगर नहीं निकालना है तो आप स्टेट भी रख सकते हो उसके बाद आपको यह निकाल देना है जो मैंने बनाई थी को पूरा सेट करेंगे और देखिये कितना अच्छा लग रहा है श्रे लंका स्टाइल काफी अच्छे लगती है पूरा उल्टी पहनते हैं पल्लू यह बाजू आ गया और यह पल्लू इधर आ गया आई होप आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया होगा जरूर ट्राइ करेंगे थैंक यू सो माच